चंद्रकला मिठाई, जिसे कि हम दूध से बनाने वाले हैं और ये बहुत ज़्यादा जूसी, बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगता है। एक बार ज़रूर इसे आप ट्राई कीजिएगा और होली में तो हम सभी के घर पे ये बनता ही बनता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं इसे बनाना। आप सभी का स्वागत है kitchen to kitchenpuja में। इसे बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई में एक ltr दूध डाल दिया है। दूध को हमें अच्छा सा गाढ़ा कर लेना है, मतलब कि इसका हमें खोया बना लेना है, मावा बना लेना है। आप देख सकते हैं कि जो दूध है हमारा बहुत ही बढ़िया से गाढ़ा हो चुका है, मतलब कि गाढ़ा तो हो चुका है लेकिन अभी ये खोआ के फॉर्म में नहीं आया है। तो यहाँ पर हमारा ये खोआ जो है वो भी बनकर रेडी हो गया है। तो बस अब गैस को हम बंद नहीं करेंगे, खोआ को एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम कढ़ाई में अब मैं डाल दूंगी दो छोटे चम्मच घी। घी में अब हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट को। सबसे पहले हम डालेंगे आधा cup करीबन Greated coconut यानी कि नारियल, थोड़ा सा कटा हुआ बादाम, थोड़ा सा कटा हुआ काजू, थोड़े से कटे हुए पिस्ता। अब इसको इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ kismis. आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद है वो सारा ड्राई फ्रूट आप इसके अंदर डाल दीजिए और अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लीजिए। अब इसमें हम चीनी डालेंगे, एक चौथाई cup इसमें चीनी डाल जाएगा। और बस अब चीनी को अच्छे से हम मेल्ट होने देते हैं और इसे अब हम जो हमने खोया बना करके रखा था वो भी इसी के अंदर डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे खोया और ड्राई फ्रूट और चीनी को। यहाँ पर ये हमारा मिश्रण जो है बनकर रेडी हो चुका है और इसे हम स्टफिंग के लिए यूज करने वाले हैं। तो बस इसे हम मैं कढ़ाई में ही रखती हूँ, आप चाहे तो एक प्लेट में निकाल कर रख लीजिए। और अब हम लेंगे एक बाउल ले लीजिए या प्लेट ले लीजिए, इसमें एक cup Maida डालेंगे, थोड़ा सा घी डाल देंगे और एक चुटकी डालेंगे Baking Soda. अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके, जैसे कि रोटी या आ, मतलब कि पूरी के लिए हम आटा बनाते हैं ना, वैसा ही आपको Dough रेडी कर लेना है मैदे का। तो यहाँ पर हमने Dough जो है, आटा जो है रेडी कर लिया है। इसे हम रख देंगे रेस्ट होने के लिए पाँच से सात मिनट के लिए और तब तक हम जो है चाशनी बनाकर रेडी कर लेंगे। इसकी मतलब तार वाली चाशनी नहीं बनानी है, बस चीनी और पानी को हमें घुला लेना है। तो इसमें डाल दिया एक cup चीनी और एक cup पानी, मतलब सेम चीनी और पानी की आपको क्वांटिटी लेनी है। एक हरी इलायची डाल दी थी और इसमें उबाल आ चुका है। अच्छा सा गाढ़ा होने देंगे, जैसे कि हनी यानी कि मध की कंसिस्टेंसी होती है ना, सेम वैसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी हद तक ये गाढ़ी हो चुकी है, लेकिन इसमें तार नहीं बनी है। तो गैस को कर देते हैं बंद और इसे हम ढक करके रख देंगे ताकि हमारी चाशनी गर्म रहे। और यहाँ पर पाँच से छह मिनट हो चुका है, हमारा जो आटा है अच्छे से सेट होकर रेडी हो गया है। तो चलिए चंद्रकला हम बना लेते हैं। तो एक लोई ले लीजिए बड़े साइज की, अब रोटी की तरह बेल लेना है, पतला बेलना है, मोटा नहीं रखना है। अब आप ले लीजिए कोई ग्लास या कोई राउंड शेप का बाउल ले लीजिए, यानी कि कटोरी ले लीजिए। और बढ़िया सा राउंड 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 सा गोला मतलब कि पूरी की तरह बना लीजिए, कट कर लीजिए। इससे एकदम मतलब सारे चंद्रकला जो है ना एक साइज के बनकर रेडी होंगे। अब इसमें से दो पूरियां मैं साइड में रख लेती हूँ क्योंकि हमें चंद्रकला बनाने के लिए दो पूरियों की आवश्यकता पड़ेगी। तो बस अब हमने जो स्टफिंग बनाकर रेडी किया है ड्राई फ्रूट और जो नारियल था उसका उसका हम एक चम्मच इसके पूरी के ऊपर डालेंगे। चारों तरफ से अच्छे से पानी लगा देंगे ताकि ये फटे ना तेल में जाने के बाद। दूसरी वाली पूरी उठाएंगे, इसके ऊपर रख देंगे, अच्छे से प्रेस कर देना है और अब इसको हम डिजाइन देंगे। तो वो कैसा देना है देखिए, ध्यान से देखिए मैं किस तरीके से दे रही हूँ। एक उंगली को मैंने बीच में रखा है, फिर दूसरे उंगली से पूरी को उठा करके प्रेस करते जा रही हूँ। बस इसी मेथड से चारों मतलब एकदम सर्कल में इसे इस तरीके से गोल कर लेना है, अच्छे से चिपका लेना है। तो सारे चंद्रकला जो है इसी तरीके से बनाकर हम रेडी कर लेंगे। एक और मैं बना करके दिखाती हूँ फटाफट से। तो देखिए पूरी लिया, इसमें स्टफिंग डाला, पानी लगा दिया चारों तरफ से, उसको चिपका लिया और बस गोल गोल इस तरीके से चारों तरफ से इसे हम पैक कर देंगे। इससे ये डिजाइन भी बन जाता है और तेल के अंदर जाने के बाद ये खुलता भी नहीं है। तो बस सारे चंद्रकला को इसी तरीके से बनाकर हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने सारे चंद्रकला को शेप देकर रेडी कर लिया है। कढ़ाई में तेल हमने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हाई फ्लेम पे गर्म कर लीजिए और उसके बाद गैस का फ्लेम मध्यम कर दीजिए। मध्यम आंच पे चंद्रकला को हम अच्छा सा क्रिस्प होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम मत कीजिएगा, मध्यम आंच पे ये बहुत ही बढ़िया खस्ता मतलब कि बन करके रेडी होता है। अलटते पलटते हुए इसे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर हम आने देते हैं। यहाँ पर हमारे चंद्रकला को बढ़िया सा कलर आ गया है। तो चलिए अब निकाल लेते हैं सारा का सारा चंद्रकला इसी तरीके से हमें फ्राई कर लेना है और इस गर्मा गर्म चंद्रकला को हम डाल देंगे, जो कि हमने चीनी और पानी को पिघला के रखा है ना, चाशनी बना करके रखा है, बस उसमें डाल देंगे। चाशनी भी हमारी हल्की सी गर्म है और चंद्रकला तो पूरा गर्म है। और बस चाशनी को उठा उठा के इसके ऊपर डुबोते जाइए, डालते जाइए ताकि परफेक्टली जूसी बने हमारा चंद्रकला। और उसके बाद आपको मतलब एक मिनट के लिए चाशनी में छोड़ दीजिए और उसके बाद इसे निकाल लीजिए, ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल दीजिए ग्रेटेड। ये बहुत डिलीशियस लगता है फ्रेंड्स, इस होली इसे जरूर से ट्राई कीजिएगा। कैसा बना था तो कमेंट्स कीजिएगा। Thank you for watching.